बहुत सारे इन्फ्लुएंसर आपको यूट्यूब पे ये बता रहे होंगे कि आप chatgpt का यूज़ करके मंथली लाखों डॉलर छाप सकते हो या फिर लाखों रुपए छाप सकते हो। chatgpt के थ्रू आप एक बहुत सारे एड्स भी देख रहे होंगे कि आप chatgpt का यूज़ करके बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। लेकिन मैं एक नई चीज़ बता दूं आपको, आप chatgpt का यूज़ करके अपनी जॉब गंवा सकते हो। Because recently हुआ क्या है कि सैमसंग का डेटा लीक हुआ है और यही चीज़ें सेम इटली में हुई थी। इस वजह से इटली पहली कंट्री थी जहाँ पे chatgpt ब्लॉक्ड है।
Italy has become the first European country to temporarily block ChatGPT over data privacy concerns.
जैसे कि हमने टिकटॉक ब्लॉक कर रखा है, वैसे ही वहाँ पे chatgpt ब्लॉक्ड है। आप कैसे भी करके यूज़ नहीं कर सकते, चाहे आप स्टूडेंट हो, आप नॉर्मल इंसान हो, कोई भी हो, आप वहाँ पे chatgpt का यूज़ ही नहीं कर सकते। Because ये चीज़ें धीमे धीमे करके बहुत ही हार्मफुल होती जा रही हैं। फ्री हैं इसलिए हम यूज़ कर रहे हैं। एज एन स्टूडेंट अगर आप इसको यूज़ कर रहे हो करो, आपको कोई हार्मफुल चीज़ें नहीं है आपके लिए। आप, आप जितनी भी चीज़ें आप उन सब का यूज़ करो, जितने भी ए आई बॉट हैं आप उनका यूज़ करो, आपके लिए चीज़ें बहुत स्मूथ हैं। लेकिन मैं मना किन लोगों के लिए कर रहा हूँ, because मैंने ये क्यों बोला कि जॉब आपकी इससे चली जाएगी। Because recently एक सैमसंग के एम्प्लॉय ने क्या किया, वो एक छोटे से कोड पे या फिर बड़े से कोड बेस पे, जिस पे एक एग्जांपल ले लेते हैं, काम कर रहे थे। अब उन्होंने कोड लिया और सीधे chatgpt को दे दिया कि भाई इसमें क्या एरर है, ये सॉल्व करके दे दो। अब ये हुआ क्यों, वो थोड़ा सा समझते हैं बैकग्राउंड इसका। आप जितनी भी वीडियोस देखोगे और या फिर कोई भी रील्स देखोगे, शॉर्ट देखोगे, जो शॉर्ट chatgpt की बहुत ज़्यादा चल रही है, because अगर एक कोई भी रेवोल्यूशन प्रोडक्ट होता है वो मार्केट में बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में आता है या फिर मैं कहूँ बहुत ज़्यादा उसका प्रचार होता है, ठीक है, ऐड बहुत देखने के लिए मिलता है और हर कोई उसी पे बात कर रहा होता है। Because आप देखोगे तो पैसे कमाओ, chatgpt ये कमाओ, लाखों वीडियोस पड़ी होंगी, because हम देखते हैं क्योंकि ट्रेंडिंग है थोड़ा सा। उसी को लेके अब ये चीज़ें जब आप देखते हो रोज़ के, आपके दिमाग में फीड होती चली जाती है कि भाई अब कहीं पे भी चीज़ें एरर आएंगी, मुझे chatgpt यूज़ करना है। अब लोग धीमे धीमे मैं देख रहा हूँ कि जिनके साथ मैं काम भी कर रहा हूँ या फिर मैं खुद, अब स्टैक ओवरफ्लो पर जो चीज़ें मुझे मिल रही हैं, आप उसको खुद करोगे, चेंजेस करोगे, वो कोड आपको पता होगा चीज़ें लेगा या नहीं लेगा। लेकिन chatgpt आपका एक इंटरफेस है, आप उसको कुछ भी चीज़ें दोगे आपको नहीं पता है कि वो चीज़ें जा कहाँ रही हैं, कौन से सर्वर पे जा रही हैं। कि मैं कोई भी चीज़ें देता हूँ, आप देखना लेफ्ट साइड में chatgpt उनको सेव कर लेता है और आप अगला अगली बार भी लॉगिन करोगे सेम आईडी से, वो सेव ही रहेगी। तो जितने भी प्रॉम्प्ट आप पास करते हो, आपका रिस्पॉन्स, आपकी जो भी रिक्वेस्ट आप देते हो, वो सब सेव होती जाती है। और ये chatgpt का एक बग भी अभी सामने आया कि आप अगर एक टाइम पे लॉगिन कर रहे हो और उसी टाइम पे अगर सेम बंदा लॉगिन कर रहा है तो थ्री परसेंट या फिर कुछ एक परसेंट दिया था नंबर, चांसेस है कि वो सेम पर्सन <laughs> आपकी कन्वर्सेशन देख सकता है जो chatgpt के साथ हो रही है।
और अभी एक बंदे के क्रेडिट कार्ड के पीछे के सिक्स डिजिट या चार डिजिट भी सामने आए थे ऐसी एक लोकल कन्वर्सेशन में कि सेम बंदा लॉगिन था और किसी बंदे ने वही पेमेंट की detail, I don't know payment के साथ हो क्या रहा था, बट बहुत सारे ब्राउजर्स और ये कंपनीज हैं, ये यूज़ क्यों कर रही हैं chat GPT? Because user की हिस्ट्री ट्रैक करता है और जो चीज़ें हम पहले कोड से करते थे वो अपने थ्रू करता है, इंटरनली कोड ही यूज़ होता है और वो सजेशंस वगैरह दिखाने लगता है। बहुत चीज़ें स्मार्ट लग रही हैं और हमें जब ये चीज़ें एडवर्टाइज़ की जाती हैं तो बहुत ही फैसिनेटिंग लगती हैं। हम अपनी कंपनी में काम कर रहे होते हैं तो चलो ठीक है, कोई भी एरर आई तो जैसे मुझे उन दीदी भैया ने बताया था या किसी एक इन्फ्लुएंसर ने बताया था, मैं कोड उठाऊंगा या फिर वी एस कोड का प्लगइन खोलूंगा और सीधे सीधे चिपका दूंगा कि भाई इसमें क्या एरर है। ये मैंने एक बहुत बड़े यूट्यूबर जो यूएस के हैं उनके में देखा था कि वो ये भी कह रहे थे कि आप ऑफिस में यूज़ कर सकते हो प्लगइन में, लेकिन देखो लास्ट वीडियो में मैंने भी मेंशन किया था कि एज आपने ये इनका एक अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हो इस प्लगइन का। वी एस कोड में भी इसी ये प्लगइन अवेलेबल है। अब इंटेलिजे में मुझे पता नहीं because मैं इंटेलिजे यूज़ कर रहा हूँ, मैं कभी डालूंगा भी नहीं because मेरे ऑफिस का वर्क एनवायरनमेंट है वो, ठीक है। तो आपके लिए ये क्यों बेनिफिट है, अगर आप स्टूडेंट हो आप कैसे भी यूज़ करो, बट आप अगर किसी भी कंपनी में काम करते हो डजेंट मैटर आप छोटी बड़ी या फिर जो भी है, लेकिन आप कभी भी इसको ऑफिस एनवायरनमेंट में मत डालना। आप आ, की लास्ट वीडियो में मैंने बोला तो आप इसको वी एस कोड में डाल लो और फिर आपके फ्रंट एंड कोड में आप देखो कि क्या मिस्टेक है क्या नहीं है। नहीं, वो मत करना, अपने पर्सनल लैपटॉप में डाल लो, लेकिन ऑफिस का कोड नहीं होना चाहिए, ठीक है। पर्सनल लैपटॉप में हो या किसी भी लैपटॉप में, या फिर ऑफिस का एनवायरनमेंट है या ऑफिस के एनवायरनमेंट से बाहर, कि आप सोचो कि ऑफिस का कोड है मेरे पास, मैंने स्नैपशॉट ले लिया है, अब मैं उसको जाके देखूँ और फिर देखने लग जाऊँ क्या क्या एरर है। नहीं, आप जो भी इसको दोगे इसके प्रॉम्प्ट में वो सीधे सेव हो जाता है, वो डिलीट नहीं होगा। अगर आप सोचो कि लेफ्ट साइड में जाके मैं वो कन्वर्सेशन भी डिलीट कर दूँ तो वो भी डिलीट नहीं होगी। क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी सेव हो चुकी है। और ये हो भी क्यों ना, because यार देखो कोई एक बंदा एक प्रोडक्ट बना रहा है, अब जैसे फेसबुक है, अगर फेसबुक भी फ्री है, वो आपके पैसे कैसे कमा रही है? पैसे कमाती है फेसबुक डेटा से, ठीक है, आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन से, और आपकी क्या क्या सजेशंस हैं, आप क्या क्या देख रहे हो। तो जैसे ही आप कुछ भी चीज़ें देखते हो शॉपिंग वगैरह की, आप देखोगे फेसबुक में भी एड्स आते हैं ना, तो उसी में आने लग जाती है, वो आपके डेली ब्राउजिंग सेशन में आने लग जाती है। तो ये सारी चीज़ें जो ओपन सोर्स की होती हैं वो इन्हीं चीज़ों से पैसे कमाती हैं। तो सैमसंग ने भी इस चीज़ को रोकने के लिए बहुत सारे उपाय लगाए, लेकिन ये चीज़ें रुकी नहीं, उनका कोड बाहर आ गया। तो इससे सैमसंग को बहुत नुकसान हुआ है। तो इसे देखते हुए बाकी की सारी कंपनी जो अमेज़ॉन है, वॉलमार्ट है, माइक्रोसॉफ्ट है, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक मेल जारी किया कि आप ऑफिस के नेटवर्क में chat gpt यूज़ नहीं कर सकते, और अगर किसी कोई कंपनी आपको अलाउ कर रही है तो उसको सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन मत पास करो। और आपको पता होगा जैसे वीपीएन ऑन होता है, आप कोई भी ऐसी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन पास करोगे आप अपनी जॉब से हाथ धो बैठोगे और आपको सीधे सिक्योरिटी का मेल आएगा। जिस कंपनी में मैं काम करता हूँ उसमें ऑलरेडी ये अवेलेबल है कि आप हमारी कंपनी में chat gpt कोई भी एक्सेस नहीं कर सकता, चैट बॉट आप यूज़ नहीं कर सकते, कोई भी उसको क्वेरी नहीं पास कर सकते।
तो अगर इस वीडियो का कंक्लूजन है, अगर आप स्टूडेंट हो तो कैसे भी यूज़ करो, मैंने जैसे अभी बताया, लास्ट वीडियो में बताया, डजेंट मैटर, आपके लिए तो बेनिफिशियल ही रहेगा, आपके लिए तो एक ब्लेसिंग है। आप जैसे भी यूज़ करो, जितनी भी चैट बॉट है आप यूज़ करो, आप जैसे यूज़ करना चाहते हो, कोड से, फ्रंट एंड से, या फिर कोई सजेशन से, या कैसे एक टॉपिक रिसर्च करूँ, वो आप सब पूछ लो। लेकिन अगर आप एक कंपनी में काम कर रहे हो तो मेरा मानना यह है कि यार सजेशन के लिए तो छोड़ो, आप अपनी कंपनी के नेटवर्क में इसको ओपन भी मत करना, बिकॉज यू डोंट नो कि बैकग्राउंड में कौन सी प्रोसेसिंग चल रही है। Because I have worked on Android, मुझे पता था कि उसमें मैं परमिशंस देके मैं बैकग्राउंड में क्या क्या करवा सकता हूँ, ठीक है। आपको भी पता नहीं होगा आपकी लोकेशन ट्रैक हो रही है या फिर आपकी बहुत सारा डेटा उड़ रहा है, तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। तो इस वीडियो से आई होप आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी, और ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो hit the like button and do subscribe. मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, take care and bye bye.